आज हम नए डिज़ाइन का bag बनाएँगे। इसके लिए बचे हुए कपड़े के टुकड़े हमें लेने हैं। कपड़े का छोटा सा पीस मैंने लिया है। इसकी जो ऊंचाई है वो ढाई इंच है, टू पॉइंट फाइव इंच, और इसकी चौड़ाई भी ढाई इंच है। टू पॉइंट फाइव इंच का स्क्वायर पीस मैंने लिया है। अब इसे बीच से फोल्ड करके इसे इस तरह से हम कटिंग करेंगे। तो ये देखिए कटिंग हो गई है। अब इसी साइज का जो दूसरा पीस है उसी के ऊपर रखेंगे और इसमें हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे और छोटे-छोटे से हमें यहाँ पर कट लगा लेने हैं कि इससे आसानी से ये सीधा हो जाएगा। अब इसको सीधा करके इसमें किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे चार पीस हमें बनाने हैं इस साइज के। तो देखिए एक बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से चार पीस हमें बनाने हैं। तो ये हमने 2.5 इंच का जो चौकर पीस था उससे बनाया है। अब इसे थोड़ा सा बड़ा कपड़ा हमें लेना है। ये लगभग तीन इंच है। तीन इंच कपड़े की लंबाई है और तीन इंच चौड़ाई है। तो जैसे पहले हमने इसे कट किया था उसी तरीके से इसकी कटिंग कर लेंगे। अब इसे भी दो पीस मिलाकर हम सिलाई करेंगे और साइड से एक्स्ट्रा कटिंग करके इसके भी चार पीस हमें बना लेने हैं। तो थ्री बाई थ्री के भी हम चार पीस बनाएंगे, टू पॉइंट फाइव के भी हम चार पीस बनाएंगे। अब इसकी भी हम किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो इसके भी तीन पीस बनकर तैयार हो गए हैं। अब एक और कपड़ा हमें लेना है चार इंच का। इसकी लंबाई चार इंच है और इसकी चौड़ाई भी चार इंच है। तो तीन साइज के हमें फूलों की पंखुड़ी बनानी है। एक मैंने ढाई इंच की बनाई है, दूसरी तीन इंच की और तीसरी चार इंच की। सबके चार चार पीस बना लेने हैं। तो आप साइज अपने मनपसंद से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से जितना बड़ा bag बना रहे हैं उस हिसाब से इसे बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अब bag के हम आगे और पीछे वाले पार्ट बनाएंगे। तो इसके लिए जो कपड़ा मैंने लिया है उसकी ऊंचाई लगभग साढ़े दस इंच है और चौड़ाई इसकी ग्यारह इंच है। बीच में मैंने पेपर पेस्टिंग रखी है, ऊपर और नीचे कपड़ा है। अब इसमें हमें चारों साइड से सिलाई लगानी है। ऐसे दो पीस मैंने बना लिए हैं। अब इसे हम बीच से फोल्ड करके एक कॉर्नर पर हल्की सी गोलाई देंगे।
अब ऊपर की साइड भी लगभग आधा इंच हम कटिंग करेंगे। आधा या एक इंच जितना भी आप चाहे ऊपर से इसे थोड़ा सा हम तिरछा कट कर लेंगे। तो ये bag की कटिंग हो गई है। अब इस तरह से इसे फोल्ड करके इसका सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे। तो सेंटर पॉइंट पे मैंने निशान लगा लिया है। अब जो सबसे बड़ा वाला पीस है उसे हमें इस तरह से सेट करना है। एक ऊपर एक नीचे और दो एक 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 साइड में हम लगा लेंगे। सुई धागे से इस तरह से इसको सिलाई करके इसमें इस तरह से चुन्नट बना लेंगे और यहाँ पर रखकर इसे सिलाई करेंगे। इस bag को आप साटन के कपड़े में बना सकते हैं तो बहुत ही सुंदर लगेगा। साटन या फिर किसी और फैब्रिक में जिसमें थोड़ी सी चमक हो तो उसमें ये ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो मेरे पास सिंपल कपड़ा था तो मैंने उसी से बनाया है। अब इसी तरह से चारों की हम सिलाई कर लेंगे। तो चारों की हम सिलाई कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ से पहले कच्चा करने के बाद इसमें सिलाई मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं। अभी मैंने चार इंच वाले पीस की सिलाई की थी, अब जो तीन इंच वाला पीस है उसे इस तरह से रखकर सिलाई करेंगे। दो पीस के बीच में जो खाली जगह है उसमें हमें इसे रखना है और सिलना है। तो इसमें भी सुई धागे की हेल्प से हम पहले इसमें चुन्नट बना लेंगे, उसके बाद इसकी सिलाई करेंगे। तो लास्ट में जो छोटा वाला पीस था उसे भी मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब इसके लिए बीच में हम छोटा सा बटन लगा सकते हैं या फिर कपड़े को इस तरह से कटिंग करके चारों साइड से सिलाई करेंगे और धागे को जब खींचेंगे तो इस तरह से जो हमारा राउंड वाला पीस तैयार होगा उसे बीच में लगाएंगे और इसे भी सुई धागे से हम सिलाई कर लेंगे। अब इसमें साइड में लगाने के लिए हमें एक स्ट्रिप बनानी है। तो एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक इसका नाप ले लेंगे और जितनी भी लंबाई आएगी उतनी लंबी स्ट्रिप हमें बनानी है। तो ये लगभग अट्ठाईस इंच है। स्ट्रिप की लंब चौड़ाई मैंने लगभग साढ़े तीन इंच रखी है। पहले इसमें हम हैंडल लगा लेंगे। साइड से दो इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर हैंडल को रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। दोनों पीस में हैंडल की सिलाई हो गई है। अब साइड स्ट्रिप को रखकर किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से एक कॉर्नर से हम इसे स्टार्ट करेंगे और दूसरे कोने तक इसकी सिलाई करेंगे। तब जो यहाँ पर जो गोलाई है वहाँ पर छोटे छोटे से कट लगाकर सिलाई करेंगे तो ये आसानी से स्टिच हो जाएगा। अब जो दूसरा पीस है उसकी भी सिलाई कर लेंगे। ऊपर की साइड हम पाइपिंग लगाएंगे, तो इसके लिए मैंने सेम कलर का कपड़ा लिया है। कपड़े को पहले सीधी साइड रखेंगे और इसमें हमें पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेनी है। किनारे से कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड करेंगे, उसके बाद इसे रखकर सिलाई करेंगे। पूरे राउंड में इसकी सिलाई कर लेना है। अब bag को इस तरह से सीधा कर लेंगे और जो भी कपड़ा है उसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो ये bag बनकर तैयार हो जाएगा। आप चाहे तो बीच में वेलक्रो या बटन भी लगा सकते हैं। तो देखिए हमारा सुंदर सा bag बनकर तैयार हो गया है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।